अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome Xpacademy.com, जहां पर आप step by steps Urdu ज़ुबान में HTML सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज से हम लोग अपने HTML का आगाज़ कर रहे हैं। अब HTML के ऊपर काम करने के लिए आपके पास कुछ एप्लीकेशन का होना ज़रूरी होता है। HTML आपके पास कोड लैंग्वेज है, यहाँ पर आपको कुछ कोड टाइप्स वगैरह टाइप करने पड़ते हैं, यानी इसको हम लोग टैग्स कहते हैं। अब इनके लिए आपके पास एक एडिटर का होना ज़रूरी है। मोस्टली जो काम किया जाता है HTML के अंदर, आपके पास Notepad को यूज़ किया जाता है, लेकिन मैं एक Notepad को यूज़ करूंगा, लेकिन जो Notepad मैं यूज़ करूंगा वो क्या है, Notepad प्लस प्लस। अब Notepad प्लस प्लस का क्या फ़ायदा है, उसमें हमारे पास कुछ बेहतर और मज़ीद ज़्यादा कंट्रोल है, तो हम उन कंट्रोल को आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अब वो हमारे पास कहाँ से आएगा, आप गूगल पे चले जाएं, आप टाइप कर दें यहाँ पे गूगल डॉट कॉम। मैंने गूगल डॉट कॉम टाइप किया और इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अपने पास गूगल में आने के बाद आप टाइप कर दें Notepad, Notepad plus plus, और ये रहा आपके पास ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है Notepad प्लस प्लस की। आप इसे क्लिक कर दें। क्लिक कर देने के बाद आपके पास ये Notepad की वेबसाइट ओपन हो चुकी है। इसके मुख्तलिफ आपके पास वर्जन्स होते हैं, ठीक है। तो आपके पास जो लेटेस्ट अवेलेबल है वो क्या है, 6.5। आप इसको डाउनलोड पे क्लिक कर दें और उसके बाद आप जस्ट इसको डाउनलोड कर दें। जैसे ही आपके पास ये डाउनलोड हो जाएगा, मैं इसे क्लिक कर देता हूं। मैंने इसको क्लिक किया, ये मेरे पास 7.2 MB का एक सॉफ्टवेयर है। आप इसे सेव पे क्लिक कर दें और ये आपके पास डाउनलोड हो जाएगा। तो डाउनलोड होने के बाद आपको इसका एक सेटअप प्रेस कर देना है। जब आपका सेटअप रन हो जाएगा तो Notepad आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। जब ये Notepad आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा तो फिर हम इसके ऊपर अपनी कोडिंग्स को शुरू करेंगे बाकायदा, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ HTML जो आपके पास है ये आपके पास टैग लैंग्वेज है। यहाँ पे आपके पास मुख्तलिफ टैग्स होते हैं, उन टैग्स की बदौलत आप काम करते हो। तो अभी हम अपनी एनवायरनमेंट बनाने जा रहे हैं HTML के लिए, तो वो जो मुझे रिक्वायर्ड मटेरियल है वो मैं डाउनलोड कर रहा हूँ यहाँ से। स्टूडेंट्स, मेरे पास मेरा Notepad डाउनलोड हो चुका है। मैं डॉक्यूमेंट्स में जाऊंगा और यहाँ पे मैं डाउनलोड पे चला जाता हूँ। डाउनलोड पे जाने के बाद आप देखें यहाँ पे आपके पास आपका Notepad डाउनलोड हो चुका आ चुका है। आप इसे डबल क्लिक कर दें। डबल क्लिक करने से क्या होगा, इसकी इंस्टॉलेशन आपके पास कंटिन्यू हो जाएगी। आप इसको ओके कर देंगे, नेक्स्ट कर दें, इसको आप एग्री कर दें, नेक्स्ट कर दें, नेक्स्ट कर दें और इसको भी आप नेक्स्ट नेक्स्ट कर दें। तो सिंपली आपके पास ये आपके Notepad की इंस्टॉलेशन हो रही है।
और इसको आप फिनिश कर दें। अगर आप इसको रन करना चाहें तो आप इसको रन भी कर सकते हैं। तो ये आपके पास इसकी फर्स्ट फाइल आ जाती है, आप इसको ख़त्म कर दें और न्यू फाइल आपके पास नीचे रिमेनिंग हो जाएगी। अब ये स्टूडेंट्स नोट स्पेस ये आपके पास आपका क्या है, Notepad प्लस प्लस है। इसकी मदद से हम लोग जितना भी हमें काम करना होगा HTML का, जो भी हम अपनी वेबसाइट्स क्रिएट करेंगे, जो भी हम टैग्स वगैरह डालेंगे, वो हम इस Notepad के अंदर डालेंगे। HTML आपके पास एक लैंग्वेज है, टैग लैंग्वेज है, यहाँ पर उसके टैग्स दिए जाएंगे तो वो आपके पास आगे उसका फंक्शन होता जाएगा। अब इसका फ़ायदा क्या होता है, यहाँ पे फर्स्ट करें आपने टाइप कर दिया यहाँ पे HTML और यहाँ पर आ जाएं, देखिए आपके पास जूम इन और जूम आउट का फंक्शन है। आप इसको अपने पास बेहतर तरीके से और मजीद बड़ा कर सकते हो Notepad की कोडिंग को, और इसको आप छोटा कर सकते हो। इसी तरह से HTML जो आपके पास है वो आपके पास कोड लैंग्वेज है। जब अपने पास आप यहाँ पे कोड टाइप कर देते हैं तो आपके पास ये इसका आपको कोड नजर आ जाता है यहाँ पे, ठीक है। साथ में आपको देखें लाइन नंबर्स भी आपको ये रिटर्न कर रहा है, साथ साथ में आपको ये लाइंस वगैरह भी दे रहा है। इससे आपको ये पता चलता रहता है कि अभी आप क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं। तो Notepad का इसलिए मुझे यूज़ अच्छा लगता है, तो आप भी अपने पास इसको डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आप इंस्टॉल कर लें, अपने आप को रेडी करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन से हम लोग अपना बाकायदा स्टार्ट लेते हैं अपनी HTML का। तो डियर स्टूडेंट्स, इस लेसन में मैंने आपको ये बताया कि आप अपने पास अपना Notepad डाउनलोड कैसे करते हो और उसके ऊपर हमें काम कैसे करना है, तो वो नेक्स्ट लेसन से इंशाल्लाह देखते हैं। तो उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआ में याद रखिएगा। मज़ीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com, जहां पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको उर्दू ज़ुबान में step by step सिखाए जा रहे हैं। ये स्टूडेंट्स, अगर आपको इन वीडियो की कंप्लीट डीवीडी कलेक्शन चाहिए तो प्लीज़ कॉल करें 0343-9017779 पे। ईमेल करें xpacademy@ymail.com। आप हमें स्काइप पे ज्वाइन कर सकते हैं, हमारा स्काइप का आईडी है xpacademy, सेम हमारा फेसबुक का भी आईडी है xpacademy। तो अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होते हैं, उस तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।